Hello friends, railway recruitment board RRB की ओर से इंपॉर्टेंट नोटिस आ गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं government of India ministry of railway. तो यहाँ पे जो है NTPC एग्जाम और साथ साथ में ग्रुप डी एग्जाम को लेकर के जो कमेटी बैठाई गई थी उसके बाद में यहाँ जो डिसीजन लिया, लिया गया है इसके बारे में मैं एक एक करके बताता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, ये एक अच्छी न्यूज़ भी है कि इतनी जल्दी से अब दे दिया गया है रेलवे की ओर से। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ऑर्डर नंबर है ये डेट छब्बीस से दो हज़ार बाईस has constitute a committee to examine the concern of candidate C E N zero one दो हज़ार उन्नीस जो कि N T P C and R R C zero one दो हज़ार उन्नीस वो जो कि है ग्रुप डी वाला, तो उसको लेकर के डिसीजन दिया गया है। ये क्या है इसको एक एक करके देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या है कि बीस times unique candidates will be shortlisted with pay level wise for second stage computer based test C B T for C E N zero one दो हज़ार उन्नीस एन टी पी सी। तो एन टी पी सी के लिए अब सी बी टी जो होगा उसमें अब बीस गुना यूनिक CANDIDATES को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ये कहा गया है। जबकि उस समय ये इतना नहीं किया गया था, ये अब बीस गुना किया जाएगा। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है। इसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं the candidates already announce qualified will continue to remain qualified. और जिसको क्वालिफाइड घोषित कर दिया गया था पहले रिजल्ट में उसको तो अब कुछ नहीं करना है, वो ऑलरेडी यहाँ पे क्वालिफाइड है ही, वो इसी प्रकार से चले जाएंगे। और जो भी है अगले जितने भी CANDIDATES अब सिलेक्ट हो जाएंगे उनको भी अब यहाँ पे शामिल किया जाएगा, ये भी यहाँ कहा गया है। साथ ही साथ आप यहाँ देख सकते हैं the list of additional candidates getting shortlisted will be notified at each pay level. अब प्रत्येक पे लेवल में अब उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ये भी आप लोगों को ऐड कर दिया जाएगा CANDIDATES को जो यहाँ पे बीस टाइम निकाला जाएगा उसमें। उसके बाद यहाँ की जो सेकेंड स्टेज है सीबीटी जो कि ये each pay level with, uh, with all candidates of all one RRB recommended in a single shift which should elimination normalize. तो यहाँ पे जो है सेकेंड टेस्ट जो सेकेंड सीबीटी लिया जाएगा उसमें जो है यहाँ पे एक ही बार में जो है यहाँ एलिमेंट नॉर्मलाइजेशन को हटा दिया गया है, उसको अब यहाँ पर single shift is not possible है क्योंकि जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा CANDIDATES हैं, तो इस कारण से यहाँ जो percentile based normalisation will be done, तो परसेंटाइल के हिसाब से अब इसको देखा जाएगा, ये यहाँ पे कहा गया है। साथ ही साथ ग्रुप डी का अगर बात करते हैं तो ये सिंगल से स्टेज में एग्जाम होगा, जबकि पहली बार उसको दो बार लेगा ऐसा कहा गया था। अब यहाँ पे जो है सीबीटी नहीं होगा दूसरा वाला, ये कहा गया। तो ये भी एक अच्छी न्यूज़ है जो कि स्टूडेंट्स की मांग थी, वही हुआ यहाँ पर। अब यहाँ पे देखते हैं क्या है, RRC wise CBT will held for level 1. Also maximum available capacity is recommended to be used to significantly reduce the number of shift involved for each RRC and speed of the examination process. तो यहाँ पे जो है ये से जो सीबीटी होगा वह एक ही लेवल में लिया जाएगा, साथ साथ इसमें जितना हो सके मैक्सिमम अवेलेबल कैपेसिटी होगा उसी हिसाब से इसको किया जाएगा और जितना हो सके उस शिफ्ट में इस सारी चीज़ों को इन्वॉल्व कर लिया जाएगा, ये भी कहा गया है। उसके बाद है percentile based normalisation which is simple and easy to understand will be used wherever the number of shift involve are more than one. तो यहाँ पे अगर शिफ्ट मोर देन वन हो जाता है तो उसके जो सिंपल जो नॉर्मलाइजेशन फार्मूला है उसी को लेकर के यहाँ पे किया जाएगा, ये भी कहा गया है। साथ ही साथ यहाँ पे देख रहे हैं medical standard as prescribed in Indian railway medical manual will be used for different post of level one, या तो different post of level one के लिए जो है वो जो है मेडिकल स्टैंडर्ड जिस प्रकार से दिया गया है उसी प्रकार से उसका यूज भी किया जाएगा, यह भी कहा गया है। Any available income and S A certificate for candidate who have applied under economically weaker sections E W S वाले जो होगा वो उसको वैलिड किया जाएगा, ये भी यहाँ पे कहा गया है। अब देखिए यहाँ पे शेड्यूल किस प्रकार से उसको दिखाया गया था, शेड्यूल या तो फिर tentative of C E N 2019 N T P C N C E N R R C 2019 group D level का है, कब इसका एग्जाम लिया जाएगा ये भी क्या गया। तो रिवाइज रिजल्ट जो होगा वो आपका अप्रैल के फर्स्ट वीक 2022 में रिवाइज रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाएगा रेलवे की ओर से। और जो सेकेंड सीबीटी होगा पे लेवल सिक्स वो आपका मई 2022 में होगा, ये भी यहाँ पे कहा जा रहा है। तो आप लोग CANDIDATES जो हैं वो यहाँ पे तैयारी करते रहिए। अब इसका भी एग्जाम की घोषणा जल्दी जल्द हो जाएगी। Second stage CBT for the each pay level to be conducted after given a reasonable gap. तो यहाँ पे कुछ गैप के बाद में आपका सेकंड स्टेज यहाँ पे एग्जाम लिया जाएगा। It has been decided to follow revised methodology with special conditions for conduct of CBT for level one due to elimination of second stage CBT. तो यहाँ पे जो है कुछ डिसाइड किया गया है जिसमें से रिवाइज मेथोलॉजी मेथोडोलॉजी के हिसाब से ही ये कंडक्ट सीबीटी किया जाएगा लेवल वन जो due to elimination of second stage CBT के लिए जो होगा वो यहाँ पे कुछ बताया गया है इसी प्रकार से। इसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं this will involve mobilization of additional infrastructure and logistic to conduct CBT for level one with significant increases in per shift requirement. तो यहाँ पे जो है जो भी चीज़ें होंगी वो पर शिफ्ट के हिसाब से ये कुछ रिक्वायरमेंट को बढ़ाया जाएगा, ये कहा गया है। Effort will be made to have the exam conducting agency E C A on board to conduct the CBT for level one as early as possible. तो यहाँ पे जो है कंडक्ट एग्जामिनेशन का जो है उसको बोर्ड में उसके साथ में बातचीत होने के बाद में जितना जल्दी हो सके सीबीटी का वो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी उसको कराने के लिए कहा जाएगा, ये भी कहा गया है यहाँ पे। साथ ही साथ, साथ ही साथ hence CBT for level one is planned to be held tentatively from July 2022। तो ये जो है सीबीटी वन होगा जो ग्रुप डी वाला एग्ज़ाम उसको जुलाई 2022 के आसपास या उससे अगले बार में लिया जाएगा, उस ऐसे ही कहा गया है यहाँ पर 2022 जुलाई के आसपास में ही इसको ले लिया जाएगा। डेट आप देख सकते हैं यह रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड चेयरपर्सन का भी यहाँ पे दिया गया है। तो यही है कि जितने भी CANDIDATES वो अब मई 2022 में जो है सेकेंड सीबीटी होगा उसको लेकर के तैयारी शुरू करना कर दें शुरू करना, और साथ साथ में जो ग्रुप डी है वो जुलाई 2022 के आसपास में होने की इसकी भी संभावना है, वह पूरी तरह से प्लान किया जाएगा ये भी। तो यहाँ पे जो है स्टूडेंट्स की जो मांगे थी उस हिसाब से यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ें की गई है। तो यहाँ पे अब 20 गुना निकाला जाएगा और जो पहले से क्वालिफाइड है उनको क्वालिफाइड हैं, बाद बाकी अब कुछ ऐड हो जाएंगे स्टूडेंट्स। तो इसमें और थोड़ी सी अब अच्छी चीज़ें हुई है। तो आप लोगों को ये पूरी जानकारी का ध्यान रखना है कि यहाँ पे अब एग्जाम हो जाएंगे रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी की ओर से, यही इंपॉर्टेंट नोटिस है, आप लोगों को पूरी तरीके से ध्यान रखना है।